आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to this video of Doubtnut. यहाँ हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, ice floats on the surface of water because. मेरा जो आइस है, बर्फ होता है, वो वाटर के सरफेस पे फ्लोट क्यों करता है? ए में it is heavier than water, B option में the density of water is same as that of ice, C में ice is lighter than water, D में नन ऑफ दिस। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं यहाँ पे एक मेरा ये बीकर है, राइट, इसमें मेरे पास वाटर है, ठीक है, ये मेरा वाटर है और इसमें ये मेरा आइस के टुकड़े हैं, ठीक है। तो ये सरफेस ऑफ वाटर पे मेरा फ्लोट कर रहे हैं, फ्लोट्स ऑन सरफेस। तो यही हमसे पूछ रहा है कि सरफेस पे फ्लोट क्यों करता है, राइट। तो ये सरफेस पे इसलिए फ्लोट करता है because density of ice, density of ice is less than density of water. और हम लोग डेंसिटी ऑफ आइस क्या होता है अगर बात करें तो डेंसिटी ऑफ आइस होता है 0.9168 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, राइट, ठीक है। वहीं डेंसिटी ऑफ वाटर क्या होता है अगर मैं इसकी बात करूं तो ये होता है 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, ये होता है। तो ये कम होता है इसलिए आइस लाइटर होता है और आइस लाइटर होने की वजह से फ्लोट करता है वाटर के सरफेस पे, ठीक है। तो इसका आंसर फाइनली कौन सा करेक्ट ऑप्शन हो गया इसमें से, it is heavier than water, ice is not heavier than water, तो ये ऑप्शन गलत। बी में density of water is same as that of ice, density दोनों का सेम नहीं है, आइस का कम है density as compare to water, तो बी ऑप्शन भी गलत। सी में ice is lighter than water, ये मेरा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। और सी ऑप्शन करेक्ट हो गया तो नन ऑफ दिस नहीं होगा, ठीक है। तो इसका फाइनली मेरा करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन सी, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।